Hi everyone, this is SRI RAM SHARMA, your biology teacher, और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं the living world chapter का नेक्स्ट पार्ट, लेक्चर नंबर 2। और आज के इस लेक्चर में हम इस चैप्टर को कंप्लीट करने वाले हैं। इसमें हम पढ़ेंगे टेक्सोनॉमी क्या है, सिस्टमैटिक क्या है और taxonomical hierarchy, taxonomical aids, binomial nomenclature, ये सारी चीजें पढ़ के इस चैप्टर को आज कवर करने वाले हैं, फिनिश करने वाले हैं। तो चलिए हो जाइए शुरू, मेरे साथ लगे रहिए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज पहला topic, diversity in the living world. अब बात आती है डाइवर्सिटी क्या होता है। देखो बायोडाइवर्सिटी समझते हैं। अर्थ पर जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की वैरायटी है उसको हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। डाइवर्सिटी मतलब वैरायटी, डाइवर्सिटी मतलब वैरायटी किसकी, लिविंग ऑर्गेनिज्म, कहां पर, अर्थ पर। हमारा जो लैंड एरिया है वहां पर, हमारा जो वाटर एरिया है वहां पर जो डाइवर्सिटी होती है उसको हम लिविंग डाइवर्सिटी या बायोडाइवर्सिटी के नाम से जानते हैं। इसमें हमें बहुत कुछ पढ़ना है। जैसे पहली बात, the number and type of organism present on the earth is called biodiversity. क्या चीज देखी, क्या क्या चीजें हमने बोली, दो चीजें, एक तो नंबर क्या है और दूसरा टाइप क्या है। Number and type of organism present on the land is called biodiversity. उसके बाद हम बात करते हैं कि अभी तक कितनी डाइवर्सिटी डिस्क्राइब हो चुकी है, तो आप बताओगे 1.7 से 1.8 डाइवर्सिटी हम लोग देख चुके हैं। अब हम बात करेंगे टैक्सोनॉमी की। किसकी बात करने वाले मेरे बच्चों, टैक्सोनॉमी। What is taxonomy? तो आप बताओगे टैक्सोनॉमी स्टडी है identification, classification, nomenclature of an organism. Identification करो, क्लासिफाई करो, नॉमेनक्लेचर करो किसी एक ऑर्गेनिज्म का। ये बात कुछ समझ में नहीं आई, कोई बात नहीं। हमने एक ऑर्गेनिज्म देखा, अब हमें उस ऑर्गेनिज्म को एक पर्टिकुलर ग्रुप में प्लेस करना है कि ये कौन है। जैसे हम अपना एग्जाम्पल लेते हैं, हम लोगों को एक ग्रुप में रखा गया जिसका नाम है मैमेलिया। क्या नाम है? मैमेलिया। ये वो सारे ऑर्गेनिज्म होंगे जिनके पास मैमरी ग्लैंड होंगी, ठीक है। कोई जरूरी नहीं हम केवल इसी बेस पर बोलें, हाँ इसके अलावा कुछ और भी कैरेक्टर हैं जो इस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिए। हम लोग बात कर रहे हैं टैक्सोनॉमी की। टैक्सोनॉमी वो तरीका है, वो मेथड है जिससे हम ऑर्गेनिज्म को एक ग्रुप में रखते हैं, एक ग्रुप में रखते हैं। कैसे करेंगे? सबसे पहले हम उस ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करेंगे, वो ऑर्गेनिज्म कैसा है, उसको एक ग्रुप में रखेंगे और उसका एक नाम दे देंगे। मान लो कोई एक ऑर्गेनिज्म देखा जो अपने लोगों से मैच करता है, हमने उसको आइडेंटिफाई करा, हमने उसको देखा, उसके कैरेक्टर्स को देखा, कैरेक्टराइजेशन कहते हैं उसको, कि उसमें क्या कैरेक्टर मुझसे मैच कर रहे हैं या हॉर्स से मैच कर रहे हैं, एलिफेंट से मैच कर रहे हैं। पहले मैचिंग चेक करी, मैचिंग चेक करने के बाद उसको एक ग्रुप में रख दिया जिस ग्रुप से उसके कैरेक्टर ज्यादातर मैच हो रहे थे। उसके बाद हमने क्या किया, उसको ग्रुप में रखने को बोलते हैं क्लासिफाई करना, और उसको एक नाम दे दिया। और ये नाम मेरे बच्चों ऐसा वैसा नहीं कि पप्पू सोनू मोनू टोनू सोनू रख दिया जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जो नाम रखा जाएगा ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेड सिस्टम होता है, उसके अकॉर्डिंग रखा जाएगा, जिसका नाम है बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर, जो कि मैं अभी आगे जाके आपको समझाऊंगा। चलिए इतनी बात समझ में आ गई। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की, जिसका नाम है सिस्टमैटिक। देखो टैक्सोनॉमी के बाद आता है सिस्टमैटिक। ये जो काम कर रहे हैं ये तो करेंगे ही करेंगे, उसके अलावा उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म जिसकी हम बात कर रहे हैं उसके हम एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप की भी बात करेंगे बाकी सारे ऑर्गेनिज्म के साथ। ठीक है, अब आप कहोगे ये एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप क्या होता है। इसको समझने से पहले हमें समझना होगा एवोल्यूशन क्या होता है। एवोल्यूशन का मतलब है धीरे धीरे सिंपल से कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म का डेवलप होना। जब अर्थ बनी थी ना मेरे बच्चे, तो उस समय वहां पर लाइफ नहीं थी, धीरे धीरे लाइफ डेवलप हुई। शुरुआत में जब लाइफ डेवलप हुई तो वो एक तरह का प्रोकैरियोट था, मतलब बैक्टीरिया था, और वो भी सिंगल सेल थी और इनकम्प्लीट सेल। फिर से समझिए, अर्थ पर सबसे पहले बैक्टीरिया बने, वो भी इनकम्प्लीट सेल वाले थे, बैक्टीरिया जो थे इनकम्प्लीट सेल वाले थे। और आज देखो धीरे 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 डेवलपमेंट होता गया और आज इतना बड़ा ऑर्गेनिज्म बन गया है जो इन सब के बारे में आपको पढ़ा रहा है, है ना मस्त बात। ठीक, तो ये क्या है, एक तरह का एवोल्यूशन हुआ है, एक तरह का ग्रेजुअल चेंज हुआ है, इसे हम बोलते हैं एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। और हम चेक करेंगे जो भी ऑर्गेनिज्म हमें मिला है वो ऑर्गेनिज्म कैसा एवोल्यूशन शो कर रहा है और किससे रिजेंबल कर रहा है। तो टैक्सोनॉमी में हम स्टडी करते हैं उस ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टर्स की, उसके आइडेंटिफिकेशन की, क्लासिफिकेशन की और उसके नाम रखने का तरीका, मतलब नामकरण संस्कार हो गया मेरे बच्चों, डस्टॉन हो गया, छठी हो गई, डस्टॉन हो गया, नाम रख दिए सोनू मोनू टोनू, और अब भैया अगली साल बर्थडे मनाएंगे। आगे बढ़ जाते हैं, हम लोग बात कर रहे हैं सिस्टमेटिक की। सिस्टमेटिक में ये तो सारी चीजें हो ही रही हैं, बस अदर ऑर्गेनिज्म के साथ उसका एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप और चेक कर लेंगे, बस हो गया सिस्टमेटिक। इसके बाद एक बुक थी जिसका नाम है सिस्टमा नेचुरई। क्या नाम मेरे बच्चों? सिस्टमा नेचुरई। इसको कैरोलस लीनियस ने दिया था। मेरे बच्चों ये कोई और नहीं, ये वो ही हैं जिन्होंने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर नाम दिया था, जो हम आगे पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो फिलहाल एक बात तो हमारी क्लियर हो गई कि बायोडाइवर्सिटी क्या होता है, कितनी बायोडाइवर्सिटी अभी तक देखी है, इसके टेक्सोनॉमी क्या है और सिस्टमेटिक क्या है। लास्ट पेज पर हमने केवल चार चीजें पढ़ी। क्या क्या पढ़ी? बायोडाइवर्सिटी क्या है, कितनी बायोडाइवर्सिटी अभी तक डिस्क्राइब्ड है, उसके बाद टेक्सोनॉमी क्या है, सिस्टमेटिक क्या है, और हाँ एक चीज और पढ़ी, सिस्टमा नेचुरई बुक जो कि कैरोलस लीनियस ने लिखा है।
अब बात आती है टैक्सोनॉमी के बेसिक्स क्या हैं, टैक्सोनॉमी किस पर बेस्ड है। तो अभी अभी तो हमने देखा कैरेक्टराइजेशन, वो जो ऑर्गेनिज्म मिला है उसके कैरेक्टर्स को देखना, वो देखने में कैसा है, इंटरनली कैसा है, उसके फीचर कैसे हैं। आइडेंटिफाई करना, उसको आइडेंटिफाई करने को आइडेंटिफिकेशन, फिर उसको एक ग्रुप में रखना मतलब क्लासिफिकेशन, और फाइनली नामकरण संस्कार। लो बेटा तुम्हारा नाम रख दिया हमने चुन्नू मुन्नू टुन्नू। आगे बढ़ते हैं, आप देखते हैं आगे हम लोग अब आगे क्या देखेंगे। यहां तक तो मेरे ख्याल से चीज क्लियर हो गई होगी। बेसिक प्रोसेस ऑफ टैक्सोनॉमी में नंबर वन हमने क्या बोला था, हम लोग करते हैं कैरेक्टराइजेशन। कैरेक्टराइजेशन का मतलब होता है कि हम उस ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टर्स को अंडरस्टैंड करें, हम समझें उसके कैरेक्टर को। That mean it is the understanding of characters of that organism. ठीक है, इसमें हम उसका एक्सटर्नल स्ट्रक्चर देखेंगे कैसा होता है, उसका इंटरनल स्ट्रक्चर देखेंगे कैसा होता है, मतलब बाहर से कैसा लग रहा है, अंदर से काट पीट के देखेंगे, अरे काट मत देना यार मरमरा जाएगा, एक जनरल बात कर रहा हूं। एक्सटर्नली वो कैसा है, इंटरनली वो कैसा है। उसके बाद उसकी सेल्स का स्ट्रक्चर क्या है, क्या वो एनिमल है, क्या वो प्लांट है। अगर सेल वॉल है तो प्लांट की कैटेगरी में होगा, सेल वॉल नहीं है तो सिंपल एनिमल की कैटेगरी में आ जाएगा। फिर देखेंगे उसका डेवलपमेंट प्रोसेस कैसा है, वो धीरे धीरे कैसे डेवलप हो गया मेरे बच्चे। उसके बाद देखेंगे इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन, वो कहाँ रहता है, उसका हैबिटेट क्या है, जमीन पे रहता है या पानी में रहता है, या थोड़ा टाइम पानी में और थोड़ा टाइम जमीन पे रहता है। ये सारे कैरेक्टर्स को हमें देखना होता है। क्या क्या, external structure, internal structure, structure of cell, development का तरीका, इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन, हम ये सारी चीजें पढ़ते हैं, इसको हम बोलते हैं कैरेक्टराइजेशन। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, आइडेंटिफिकेशन। ये क्या है? ये है correct description of organism so that the naming is possible. हम उसको अच्छे से आइडेंटिफाई कर लें जिससे प्रॉपर उसको नाम दिया जा सके, एक प्रॉपर ग्रुप में रखा जा सके। अब भाई करेक्टली आइडेंटिफाई नहीं करा ना तो गलत ग्रुप में रख जाएगा। एक लड़की को देखा और उसके कैरेक्टर आपने लड़के से मैच करके लड़कों के ग्रुप में रख दिया, हाय रे ये तो गड़बड़ हो गई, बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं मजेदार चीज, हम लोग अब देखेंगे क्लासिफिकेशन। क्या देखेंगे मेरे बच्चों? क्लासिफिकेशन। अभी अभी बताया था, ऑर्गेनिज्म को एक ग्रुप में रखना, ग्रुपिंग ऑफ ऑर्गेनिज्म कहलाता है क्लासिफिकेशन। उस पर्टिकुलर कन्वीनियंट ग्रुप या फिर कैटेगरी या फिर टेक्सा में। ठीक है, क्लासिफिकेशन आपसे पूछे क्या है, ये है ग्रुपिंग ऑफ ऑर्गेनिज्म। किसमें ग्रुप करते हैं? एक कन्वीनियंट कैटेगरी और टेक्सा में हम इसको रख देते हैं। किस बेस पर रखते हैं? कैरेक्टर्स के बेस पे।
ये एक ऑर्गेनिज्म है, मान लो ये ऑर्गेनिज्म एक लड़की है तो इसके सारे कैरेक्टर्स देखेंगे, लड़कियों से मैच कर रहे हैं तो लड़कियों के ग्रुप में रख देंगे, अगर ये लड़का है तो लड़कों के ग्रुप में रखेंगे। कैरेक्टर्स को पहचानो, समझो, देखो और फिर उसको एक ग्रुप में रख दो। आई थिंक इतनी बात तो क्लियर हो ही गई होगी। तो यहाँ तक हो गया। अब आया हमारा नॉमेनक्लेचर, नाम रखने का तरीका। बहुत इंपॉर्टेंट है नाम रखने का तरीका, बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। ये क्या होता है भैया? ये तो कैरोलस लीनियस बताएंगे। ओह, वो तो अब है नहीं, कहाँ है? नहीं है, ठीक। तो कैरोलस लीनियस नहीं बताएंगे तो मैं बताऊंगा उनकी बात अपनी जुबानी। चलिए तो पहले देखते हैं, नाम रखने का एक स्टैंडर्ड तरीका है, यूनिवर्सल एक सिस्टम है, यूनिवर्सल नाम रखने का एक सिस्टम है जिसके अकॉर्डिंग हम नाम रखते हैं। नॉमेनक्लेचर क्या है? It is the standardization of name of the organism such that an organism is known by the same name in the world. ऐसा नहीं हो सकता कि आप यहाँ पे पप्पू बोल रहे हो और कहीं कोई बोल रहा है सोनू, कोई टोनू, कोई कृष्ण कपूर, इस तरह से नाम बोलते हैं। भाई किसी का नाम भी ये हो तो ऑफेंसिव मत हो जाना, क्षमा चाहता हूं पहले से। मेरा काम मेरे बच्चों को पढ़ाना है, उसमें कुछ वर्ड इस्तेमाल होते हैं, अगर किसी को कोई बुरा लगे तो माफ कीजिएगा, तहे दिल से माफी चाहूंगा, ऐसा मेरा कोई उद्देश्य नहीं है। आगे बढ़ते हैं, हम बात कर रहे हैं स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ नेम। किसी भी ऑर्गेनिज्म को एक नाम देंगे और वो नाम जो होगा यूनिवर्सली एक्सेप्टेड होगा। जैसे मैं आपको बताता हूं, हमारे नॉर्थ इंडिया में, मतलब मैं अपनी बात कर रहा हूं, मैं बरेली सिटी से हूं, यहां पर लौकी बोला जाता है एक सब्जी को। जब मैं दिल्ली गया तो उस लौकी को घिया बोलते थे और मैं कंफ्यूज हो गया। किस चीज से कंफ्यूज हो गया? मैंने, मुझे लगा वो कह रहे हैं घुइया बनी है, एंड घुइया मेरी वन ऑफ द फेवरेट सब्जी है। दिल टूट गया मेरा। <laughs> कहने की बात है, आगे बढ़ते हैं। तो जैसे घिया को यहाँ पर लौकी कहते हैं, वहां पर घिया कह रहे हैं, नाम बदल गया। ठीक है, हम लोग समोसा कहीं तिकोना कहते हैं, तो मैंने सुना है शायद रांची में इसको सिंघाड़ा कहते हैं, आई एम नॉट श्योर, बस एम एस धोनी मूवी से मुझे थोड़ा समझ आया कि वहां पर समोसे को सिंघाड़ा कहते हैं। तो भाई कहानी खराब हो जाएगी, तो सब जगह पर एक ही नाम होना चाहिए। ठीक है, अगर मान लो आपने यहाँ पर नाम देखा आम, आम का साइंटिफिक नेम रखा मैंगीफेरा इंडिका, तो जहां पर भी देखोगे नाम आम का मैंगीफेरा इंडिका ही होगा, ऐसा ही होना चाहिए, कोई और नाम इसका ना रख दिया जाए, इसलिए नॉमेनक्लेचर करना पड़ता है। चलिए आगे बढ़े बच्चों।
आगे बढ़ने से पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मेरे बच्चों, हम लोग एक लाइव कोर्स भी रन करते हैं। इस लाइव कोर्स में हम लोग पर्सनल इंटरेक्शन रखते हैं। यूट्यूब पर तो हम अवेलेबल आपके साथ रहेंगे ही और कोशिश करेंगे बहुत फ्रिक्वेंट मैं आपके पास आऊं। एक्चुअली थोड़ा सा टाइम का कंस्टेंट रहता है इसलिए नहीं आ पाता, लेकिन मेरी कोशिश है मैं जल्दी से आपके साथ आया करूं बार बार। लेकिन अगर आप हमारे लाइव कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो हमारे इस लाइव के कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं। ये लाइव कोर्स क्लास 11th का है, इसके अलावा 10th का भी लाइव कोर्स हम करते हैं। इसमें पूरे साल लाइव क्लास चलती है, उसके रिकॉर्डेड लेक्चर भी मिलते हैं, डाउट सॉल्विंग क्लास भी हम लगाते हैं चैप्टर फिनिश होने के बाद। उसके बाद चैप्टर वाइज असाइनमेंट टेस्ट करते हैं, चैप्टर के नोट्स आपको देते हैं। और ये जो क्वेश्चन पेपर होता है कि एमसीक्यू बेस्ड होता है, नीट लेवल पे होता है। ध्यान से अगर हम लोग करेंगे तो अच्छे से नीट हो जाएगा। एक आपको मैं वीडियो बनाकर दूंगा जिसमें हम आपको बताएंगे कि कैसे नीट की प्रिपरेशन करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग देखेंगे डाइवर्सिटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म से नाम। हम लोग पढ़ेंगे व्हाट इज बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। देखिए मेरे बच्चों, नाम रखने का एक तरीका है। आदरणीय श्री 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 108 कैरोलस लीनियस जी महाराज ने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया था। इन्होंने बताया किसी भी ऑर्गेनिज्म का अगर आप नाम रखना चाहते हैं तो उसके टू कंपोनेंट्स होते हैं। कितने? टू कंपोनेंट्स होते हैं। और ये किसने बोला? कैरोलस लीनियस ने। ठीक, अब वो टू कंपोनेंट क्या है वो अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। उससे पहले नाम किस बेस पे रखा जाता है। अगर प्लांट का नाम रखना है तो उसे हम बॉटनिकल नेम कहते हैं, एनिमल के नाम को जूलॉजिकल नेम कहते हैं। बॉटनिकल नेम रखा जाता है अकॉर्डिंग टू आईसीबीएन। अरे ये आईसीबीएन क्या होता है? International code for botanical nomenclature. ICBN क्या है? International code for botanical nomenclature. और इसके बेस पे हम प्लांट के नाम रखते हैं। ऐसे ही अगर आप एनिमल का नाम रखते हो तो एनिमल के साइंटिफिक नेम को जूलॉजिकल नेम बोलते हैं और ये रखा जाता है अकॉर्डिंग टू आईसीजेडएन। ये क्या होता है? International code for zoological nomenclature. Plant का नाम आईसीबीएन, एनिमल का नाम आईसी आईसीजेडएन के अकॉर्डिंग रखते हैं। किसने बोला? कैरोलस लीनियस ने। इन्होंने बोला नाम दो पार्ट से मिलकर रखा जाता है। जैसे मेरा नाम है SRI RAM SHARMA, तो श्री राम मेरा फर्स्ट नेम, शर्मा मेरा सेकंड नेम। ऐसे ही एनिमल्स और प्लांट्स का भी नाम दो पार्ट से मिलकर रखा जाता है। ठीक है, ये दो पार्ट्स क्या हैं? पहला जो नाम होता है वो होता है जीनस का। जैसे मेरा फर्स्ट नेम और सेकंड नेम होता है, ऐसे जीनस का नाम होता है पहला, और दूसरा होता है स्पीशीज का नाम। और ये नाम लैटिन लैंग्वेज में रखे जाते हैं। कौन सी लैंग्वेज में रखे जाते हैं? लैटिन लैंग्वेज। और जब आप इसको कंप्यूटर पे टाइप करेंगे तो आप करेंगे इसको टाइप इटैलिक फॉन्ट में। कौन से फॉन्ट में टाइप करेंगे? इटैलिक फॉन्ट में।
फिर अगर आप टाइप नहीं कर रहे हो, जैसे मैं लिख रहा हूं, ऐसे अगर हैंड रिटन है तो you have to underline separately. Genus के नाम को अलग अंडरलाइन करो, स्पीशीज के नाम को अलग अंडरलाइन करो। आई होप इतनी बात समझ में आ गई। जैसे यहां पे मैंने एक एग्जाम्पल लिया है अपने लोगों का। अपने लोग कौन है? ह्यूमन। अगर हम लोग ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन का साइंटिफिक नेम होता है होमोसेपियन। इसमें ये जो होमो है ये जीनस का नाम है और जो सेपियंस है ये स्पीशीज का नाम है। दो पार्ट से मिलकर हो गया ना, ठीक है। तो होमस हो गया जीनस का नाम और सेपियंस हो गया स्पीशीज का नाम। इतनी बात आई थिंक क्लियर हो। नेक्स्ट बात, जब आप नाम रखोगे तो जीनस का नाम स्टार्ट होगा विद कैपिटल लेटर। ये देखिए यहाँ पे एक कैपिटल लेटर मैंने बनाया है, और स्पीशीज का जो नाम स्टार्ट होगा विद स्मॉल लेटर। ये देखिए स्पीशीज का नाम स्मॉल एस से रख दिया है। ठीक है मेरे बच्चों, अब आगे समझिए, नाम जो होता है कई बार ऐसा भी लिखा मिलता है। देखिए मैं दिखाता हूं, लिखा मिलेगा मैंगीफेरा इंडिका लिन, मैंगीफेरा इंडिका और लिन। अब ये लिन क्या है मेरे बच्चों? लिन जो है ये हमारे ऑथर का नाम है, ठीक है। ये एक छोटी सी एब्रीविएटेड फॉर्म है। कैसी फॉर्म है मेरे बेटे? एब्रीविएटेड फॉर्म है। इसमें हम क्या करते हैं, ये जो लिन है ये इंडिकेट कर रहा है कि indicate that this species was first described by Carolus Linnaeus, ठीक है। तो ऑथर का नाम भी कई बार उसके साइंटिफिक नेम के आगे लिखा हुआ आपको दिखाई देगा। तो देखो नाम हो जाएगा मैंगीफेरा इंडिका लिन, ये भी आपको देखने को मिलता है। तो मैंगीफेरा जीनस, इंडिका आपका स्पीशीज और लिन क्या है? आदरणीय लीनियस जी, ठीक है। चलिए अब एक बार फटाफट एक रिकैप ले लेते हैं। मैंने क्या बताया, ये जो साइंटिफिक नेम है ये लैटिन लैंग्वेज के होंगे, इटैलिक फॉन्ट में इसको टाइप करेंगे, बट अगर हैंड रिटन है तो मेरे बच्चों इसको क्या वो करेंगे, सेपरेटली अंडरलाइन करेंगे। दूसरी बात, नाम दो पार्ट से मिलकर रखा है, first part genus, second species का नाम। Genus start with capital letter, species start with small letter. उसके बाद ये बताया कि इसके आगे कई बार आपको उस ऑथर का नाम भी लिखा मिलेगा इन एब्रीवेटेड फॉर्म, मतलब शॉर्ट फॉर्म में लिखा मिलता है। तो आई होप यहां तक तो मेरे ख्याल से आपको चीज समझ में आई गई होगी। अब हम बढ़ते हैं, हम लोग देखेंगे टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी। अब ये क्या होता है, किसी भी ऑर्गेनिज्म का अगर आपको क्लासिफिकेशन बताना है तो उसमें उसका क्लासिफिकेशन हम कैटेगरी के बेस पर बताते हैं। कई सारी टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी होती है जो कि एक हिरार्की में अरेंज होती है। किसमें अरेंज होती है मेरे बच्चों? हिरार्की में। तो टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी एक टर्म आप पढ़ेंगे, आप पढ़ेंगे टेक्सा। क्या पढ़ेंगे? टेक्सा या टैक्सॉन भी कहते हैं, वो भी बताता हूं। तो देखो टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी में हम क्या पढ़ेंगे? Classification involves hierarchy of steps, मतलब कई छोटे छोटे स्टेप्स होते हैं, उनको हम हिरार्की ऑफ स्टेप्स कहेंगे। ठीक है, ईच स्टेप रिप्रेजेंट करता है टैक्सोनॉमिक कैटेगरी को या रैंक को। इसमें हम जितने भी स्टेप बताएंगे हर एक स्टेप को हम टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी कहते हैं। चलो मैं डायरेक्ट आपको नीचे ले चलता हूं जिससे आपको चीजें अच्छे से क्लियर होंगी। ये देखिए, ठीक है, यहां पे देखिए, ये देखिए, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ये सब क्या है? टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी है। इनको याद रख सकते हैं हम एक तरीके से, K P C of G S, K P C of G S, these are seven taxonomical category. आपसे पूछेंगे उन सेवन टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी को बताइए, तो इसका एक सीक्वेंस है, KPC of GS, KPC मतलब kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. ठीक है, तो केपीसी ऑफ जीएस आपको समझ में आया, तो आप इससे याद कर सकते हैं टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी का sequence, KPC of sorry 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 KPC of GS. ठीक है मेरे बच्चों, तो ये हो गया आपका केपीसी ऑफ जीनस जीएस। इसमें हम क्या देखेंगे, कई सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म के क्लासिफिकेशन की बात करेंगे। जब किसी किस ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन करते हैं तो इन कैटेगरीज में करते हैं। देखो ये तो बेसिक सेवन कैटेगरी है, कुछ सब कैटेगरी भी होते हैं। ठीक है, हम लोग बात कर रहे हैं आज ह्यूमन के क्लासिफिकेशन की। किसकी बात कर रहे हैं बच्चों? ह्यूमन के क्लासिफिकेशन की। अपने लोग ह्यूमन है। हम लोगों का जीनस होता है होमोसेपियंस। क्या होता है? Homo sapiens, genus Homo sapiens species. ठीक है, अब हमारे किंगडम का नाम क्या है? हम लोगों को एनिमल किंगडम में रखा है क्योंकि हमारे कैरेक्टर एनिमल से मैच होते हैं। हम लोगों को जिस फाइलम में रखा है उसका नाम है कॉर्डेटा, क्योंकि कॉर्डेटा के सारे एनिमल से हमारी मैचिंग होती है। हमें क्लास मैमेलिया के अंदर रखा है, मतलब हमारी क्लास का नाम क्या है? मैमेलिया। हमारे ऑर्डर का नाम है प्राइमेटा, फैमिली का नाम है होमिनिडेई, जीनस का नाम होमो, स्पीशीज का नाम होमो सेप, सॉरी सेपियंस। ठीक है, तो यहां तक आपने सेवन टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी देख ली। ठीक है, तो ये तो इधर वाले साइड में जो लिखी है ये टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी है, इसमें ये जो है ये टैक्सॉन है। अब आपसे पूछेंगे क्या होता है टैक्सॉन, तो आप बताओगे taxon is a group of organism. ठीक है, टैक्सॉन क्या है? ये है ऑर्गेनिज्म का group occupying a particular category, जो एक पर्टिकुलर कैटेगरी को ऑक्यूपाई कर रहा है। बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हैं जिनको हमने एक कैटेगरी में रख दिया, एनिमेलिया। ठीक है, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हैं जिनको हमने कैटेगरी में रख दिया, कॉर्डेटा। तो ये ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है और जो कैटेगरी है वो है टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी, जो कि एक हिरार्की फॉर्म कर रही होती है। हिरार्की मतलब एक सिस्टम है।
किंगडम के अंदर बहुत सारे फाइलम, फाइलम के अंदर बहुत सारे क्लास, एक क्लास में कई सारे ऑर्डर, एक ऑर्डर में कई सारी फैमिली, एक फैमिली में कई सारे जीनस और एक जीनस में कई सारी स्पीशीज होती हैं। ठीक है, तो ये एक हायरार्की हो गई, इसको ऊपर नीचे नहीं करते। ठीक है, अच्छा, ये जितनी भी कैटेगरी है इनको कॉमनली हम टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी बोलते हैं और हर एक कैटेगरी को बोलते हैं यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन। हर एक कैटेगरी को क्या बोलते हैं? Unit of classification. I hope यहां तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब एक एक करके सारी टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी की बात करते हैं। सबसे नीचे स्पीशीज, सबसे ऊपर किंगडम। किंगडम के बाद क्या था? फाइलम। एक बात इंपॉर्टेंट, अगर एनिमल है तब तो फाइलम कैटेगरी बोलेंगे, लेकिन अगर वो एनिमल नहीं है, वो प्लांट है, तो उसको हम फाइलम ना बोल के उसको डिवीजन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? फाइलम ना बोल के डिवीजन बोलेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करेंगे स्पीशीज की। किसकी बात करेंगे? स्पीशीज की। सबसे छोटी टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी है और किंगडम सबसे बड़ी, मतलब टॉप पर प्रेजेंट होती है मेरे बच्चों। स्पीशीज की बात करते हैं, ध्यान से सुनिए, स्पीशीज क्या है? Group of closely related organism. आपसे अगर पूछे स्पीशीज क्या है, यह है group of closely related organism जो आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं, मतलब ये आपस में रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, ये आपस में रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, और ये एक लोएस्ट कैटेगरी है। तो स्पीशीज के बारे में क्या सीखा? ये एक क्लोजली रिलेटेड ऑर्गेनिज्म का एक ग्रुप है। दूसरा पॉइंट, ये आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं, रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट, ये टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी में सबसे लोएस्ट कैटेगरी है। आई होप इतनी बात समझ में आ गई। अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल हैं, हम यहाँ पर आपको कॉमन नेम बताएंगे, फिर उनके साइंटिफिक नेम में जीनस और स्पीशीज की बात करेंगे। चलिए देखते हैं। मैंगो, मैंगो कॉमन नेम है आम, इसका जेनेरिक नेम है मैंगीफेरा और स्पीशीज का नाम है इंडिका। फिर हम देखते हैं पोटैटो, पोटैटो को देख लेते हैं सोलेनम और स्पीशीज का नाम ट्यूब्रोसम, तो पूरा नाम हो गया सोलेनम ट्यूब्रोसम, आम का नाम था मैंगीफेरा इंडिका। अगर हम नाइट शेड प्लांट की बात करें तो इसका नाम होता है सोलेनम नाइग्रम। क्या नाम है? Solanum nigrum. उसके बाद अगर हम टोमेटो की बात करें, वन सेकेंड बेटे, टोमेटो की अगर हम बात करें तो सोलेनम लाइकोपर्सिकम इसको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Solanum lycopersicum.
उसके बाद ब्रिंजल, इसको हम बोलते हैं सोलेनम मेलोंजिना, ठीक है। सोलेनम मेलोंजिना के बाद आया लाइन, लाइन को हम बोलते हैं पैंथेरा लियो, पैंथेरा लियो के बाद आप देखोगे टाइगर, जिसको बोलते हैं पैंथेरा टिग्रिस। उसके बाद हम देखेंगे लेपर्ड, जिसको पैंथेरा पार्डस कहते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल हमने पढ़ लिए। फिर फाइनली हम पढ़ेंगे मॉडर्न मैन, जिसका नाम अभी पढ़ा था होमोसेपियंस। तो कितनी सारी चीजें देख ली। एक स्पीशीज में कई सारे, सॉरी एक जीनस में कई स्पीशीज देखने को मिली। मैं एग्जांपल दिखाऊं, ये देखो एक सोलेनम के अंदर देखो थ्री थ्री स्पीशीज देखने को मिले, वन टू थ्री हो गया मेरे बच्चों। मैं इसको टिक हटा देता हूं यहां से। तो देखो एक आ, सोलेनम के अंदर तीन आपको स्पीशीज दिख गए, सॉरी इनफैक्ट चार दिख गए। ये देखो एक और है मेलनजिना भी तो है। ऐसे ही एक पैंथेरा जीनस है जिसके अंदर थ्री स्पीशीज दिख गई है ना बेटे। तो एक इस जीनस के अंदर कई सारे स्पीशीज देखने को मिलती। जैसे आपसे पूछे group of closely related organism which are capable to interbreed, क्या बोलेंगे इस ग्रुप को? आप बताओगे स्पीशीज, ये लोएस्ट कैटेगरी है, ठीक है। फिर आपसे पूछें जीनस क्या होता है, तो आप बताओगे it is the aggregates of closely related species. ये क्लोजली रिलेटेड ऑर्गेनिज्म था, ये क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज है। क्लोजली रिलेटेड ऑर्गेनिज्म के ग्रुप को स्पीशीज और क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज के ग्रुप को जीनस कहते हैं। ये बात बड़ा ध्यान से समझिएगा मेरे बेटे, ठीक है। जैसे मैं आपको बताता हूं, यहां पे मैं अंडरलाइन करता हूं, ये है स्पीशीज और ये है आपका ऑर्गेनिज्म, ठीक है। अच्छा एग्जाम्पल देखिए, potato, tomato, brinjal, potato, tomato, brinjal, ये क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज हैं। इन तीनों का जीनस सेम है, नाम है उसका सोलेनम। क्या नाम मेरे बच्चों? सोलेनम। ऐसे ही लॉयन हो, लेपर्ड हो, टिग्रिस हो, इन तीनों की स्पीशीज अलग अलग हैं, लेकिन इनका ये सब एक दूसरे से क्लोजली रिलेटेड है क्योंकि इनका जीनस सेम है, पेंथेरा। अगर लिखा है क्वेश्चन में क्लोजली रिलेटेड ऑर्गेनिज्म का ग्रुप तो स्पीशीज, क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज का ग्रुप तो जीनस हो जाएगा, ठीक है। आ गई बात समझ में? पक्का ना? ठीक है। ऐसे ही this genus differ from genus Felis. एक जीनस होता है फेलिस, ये किसका जीनस है? कैट का। ये जीनस किसका है? कैट का। कैट का जीनस अलग है और टाइगर, लेपर्ड और लॉयन का जीनस अलग है, तो आपके पोटैटो, टोमेटो, ब्रिंजल का जीनस अलग है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछते हैं फेलिस किसका है जीनस, आप बताओगे कैट का। और तो फिर इसकी स्पीशीज क्या है यही बताते हैं। कैट की स्पीशीज होती है डोमेस्टिका, डोमेस्टिका। तो कैट का पूरा नाम फेलिस डोमेस्टिका। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे फैमिली। देखो स्पीशीज से ऊपर जीनस, जीनस के ऊपर फैमिली। तो हम ऐसे कह सकते हैं जैसे एक जीनस में कई सारी स्पीशीज हैं, ऐसी एक फैमिली में कई सारे जीनस होंगे। ठीक है ना। Group of related genera, related organism होगा तो स्पीशीज, रिलेटेड स्पीशीज होगा तो जीनस, रिलेटेड जीनस होगा या जेनरा होगा तो फैमिली हो जाएगा। ठीक है, जैसे फैमिली का नाम है सोलेनेसी। फैमिली का नाम क्या है मेरे बेटे? सोलेनेसी। इसके अंदर एक जीनस आता है सोलेनम, दूसरा जीनस आता है पिटूनिया और तीसरा जीनस आता है धतूरा। तो सोलेनम, पिटूनिया, धतूरा, ये तीनों जीनस कौन सी फैमिली में आते हैं आप बताओगे? सोलेनेसी। ऐसे एक फैमिली है जिसका नाम है फेलिडेई, एक फैमिली है जिसका नाम है फेलिडेई। इसके अंदर हम पैंथेरा पढ़ते हैं जिसमें लॉयन, टाइगर, लेपर्ड पढ़ा था, और फेलिस पढ़ते हैं जिसमें हमने आपको कैट पढ़ाया था। मेरी बात समझ में आ रही है? पक्का? आगे बढ़े। फिर आप क्या देखोगे, फैमिली तो हो गया, अब हम बात करेंगे ऑर्डर की। जैसे एक फैमिली में कई जीनस, एक जीनस में कई स्पीशीज, एक स्पीशीज में कई क्लोजली रिलेटेड ऑर्गेनिज्म, ऐसे ही एक ऑर्डर में कई सारी क्लोजली रिलेटेड फैमिलीज देखने को मिलती हैं। जैसे एक ऑर्डर है उसका नाम है पॉलीमोनियल्स। क्या नाम मेरे बच्चों? पॉलीमोनियल्स। इस पॉलीमोनियल्स की दो फैमिली मैं आपको बताऊंगा, एक का नाम है कन्वॉल्व्यूलेसी और सोलेनेसी। अभी सोलेनेसी पढ़ के आए जिसमें पिटूनिया, धतूरा और क्या पढ़ा था हमने, एक तो पढ़ा था पिटूनिया, एक पढ़ा, पढ़ा था धतूरा और एक पढ़ा था सोलेनम। ठीक है, अब देखो सोलेनेसी और कन्वॉल्व्यूलेसी ये क्या है, दो फैमिली हैं। कौन से ऑर्डर में आती हैं? पॉलीमोनियल्स। ऐसे ही एक ऑर्डर है कार्निवोरा। कार्निवोरा ऑर्डर के अंदर एक फैमिली आती है फेलिडेई, जिसमें हम पेंथेरा पढ़ते थे मतलब लॉयन, टाइगर, लेपर्ड, और कैट पढ़ते थे मतलब फेलिस। और दूसरी फैमिली है कैनिडेई, और कैनिडेई में हम डॉग पढ़ते हैं। ठीक है, चलो ये भी समझ में आ गया। अब इसके बाद हम बात करेंगे क्लास। किसकी बात करेंगे? ऑर्डर के बाद क्लास। ऑर्डर में बहुत सारी फैमिली थी तो क्लास में बहुत सारे ऑर्डर देखने को मिलेंगे। ठीक है, जैसे एक ऑर्डर है प्राइमेटा, इस ऑर्डर के अंदर कई सारी क्लासेस होंगी। जैसे प्राइमेटा ऑर्डर के अंदर कई सारी क्लासेस होती हैं, वो हम आगे पढ़ने वाले हैं। ठीक है, अब हम आपको बताते हैं। ऐसे एक ऑर्डर है कार्निवोरा। कार्निवोरा के अंदर बहुत ही फेमस चीजें हम आपको बता देते हैं, बता देते हैं। देखिए हम्म, गलत बोल गया मैं, थोड़ा सा गलत बोल गया, इसको थोड़ा ठीक करते हैं। एक क्लास के अंदर कई सारे ऑर्डर होते हैं, जैसे क्लास का नाम है, मैंने गलत टाइप कर दिया है, क्लास का नाम है मैमेलिया, अब सही हो जाएगा। क्लास का नाम है मैमेलिया, इस मैमेलिया के अंदर हम एक ऑर्डर पढ़ते हैं प्राइमेटा, एक ऑर्डर पढ़ते हैं कार्निवोरा। केवल यही नहीं है, टोटल 16 ऑर्डर पढ़ने को मिलते हैं। अगर आप चाहें तो 16 ऑर्डर पढ़ सकते हैं, जैसे प्राइमेटा, कार्निवोरिया, आर्टियोडिक्टाइला, पैरासोडिक्टाइला, और उसके बाद रोडेंशिया, लैगोमॉर्फा, बहुत सारे नाम हैं ऑर्डर्स के। तो क्लास मैमेलिया के अंदर कई सारे ऑर्डर देखने को मिलते हैं। अब क्लास से पहले आपको मिलता है फाइलम, अगर प्लांट होता तो डिवीजन बोलते, एनिमल होता तो फाइलम बोलते। इसके अंदर हम बहुत सारी क्लासेस पढ़ते हैं, जैसे एग्जाम्पल दे देते हैं, आपका एक फाइलम है उसका नाम है कॉर्डेटा, जिसके अंदर हम एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एप्स, मैमेलिया और, और भी कई सारी क्लासेस देखने को हमें मिल सकती हैं। मेन तो हमें यही पढ़नी है। कॉर्डेटा के अंदर हम क्या पढ़ते हैं, 4 क्लासेस, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एप्स और मैमेलिया। तो एक फाइलम में कई सारे वो आ जाते हैं क्लासेस, ठीक है। अब फाइनल सबसे टॉप कैटेगरी है, ये है कई सारे फाइलम से मिलकर बनी, इसमें कई सारे फाइलम आते हैं। इसको हम highest category of taxonomical, taxonomy या टैक्सोनॉमिकल हायरार्की बोलते हैं। इसमें हम एक किंगडम पढ़ते हैं प्लांटे, एक किंगडम पढ़ते हैं एनिमेलिया, एक फंजाई, एक इसके अलावा मैं आपको पढ़ाऊंगा मोनेरा, एक पढ़ाऊंगा प्रोटिस्टा। तो I hope यहां तक पूरी टैक्सोनॉमिकल हायरार्की आपको क्लियर हो गई होगी। तो चलिए अब आगे समझते हैं मैन, हाउसफ्लाई, मैंगो और वीट के क्लासिफिकेशन के बारे में। कुछ छोटी छोटी टर्म्स हम समझते हुए चलेंगे। ये तो मैंग, मैन, हाउसफ्लाई, मैंगो और वीट ये क्या है, इनका सबका कॉमन नेम है। अब देखते हैं इन सबका बायोलॉजिकल नेम कैसा है। देखो मैन का बायोलॉजिकल नेम है होमोसेपियंस, ठीक है, और उसके बाद हाउस फ्लाई का है मस्का डोमेस्टिका, मैंगो का मैंगीफेरा इंडिका, वीट का ट्रिटिकम एस्टिवम। क्या नाम है, ट्रिटिकम एस्टिवम। तो देखो सबका जो पहला नाम है, जो पहला नाम है वो है जीनस का नाम, और जो सबका दूसरा नाम है उसे हम बोलते हैं स्पीशीज का नाम। क्या बोलते हैं मेरे बेटे, स्पीशीज का नाम। तो पहले सबके आप देखते हैं हम लोग जीनस का नाम और स्पीशीज का नाम, ठीक है। तो पहले स्पीशीज देखो, देखो मैन में सेपियंस, हाउस फ्लाई में डोमेस्टिका, मैंगो में इंडिका और वीट में एस्टिवम होता है। ऐसे ही अगर हम इनके जीनस की बात करें तो मैन का होता है होमो, हाउस फ्लाई का होता है मस्का, मैंगो का मैंगीफेरा और वीट का ट्रिटिकम। तो नाम हो गया ना Triticum aestivum, Mangifera indica, Musca domestica and Homo sapiens. तो यहाँ पे नाम तो हमें समझ में आ गया। अब सबकी एक एक करके फैमिली देते हैं। आपसे अगर पूछे मैन की फैमिली बताइए तो आप क्या आंसर दोगे, होमिनिडेई।
आपसे पूछे हाउस फ्लाई की बताइए तो आप बताओगे मस्कीडे, ठीक है। फिर आपसे पूछे जल्दी से मैंगो की फैमिली बता दो तो आप क्या कहोगे? लो जी सर एनाकार्डिसी, कार्डिएसी। क्या नाम मेरे बेटे? एनाकार्डिएसी। और पोएसी किसकी फैमिली है? आप बताओगे वीट की। तो देखो होमिनिडे, मस्कीडे, एनाकार्डिएसी और आपका हो गया पोएसी। इसके बाद जल्दी से ऑर्डर देख लीजिए। क्वेश्चन आया ह्यूमन को कौन से ऑर्डर में रखा है, तो आप बताओगे प्राइमेटा। और हाउसफ्लाई को डायप्टेरा, ठीक है, डिप्टेरा। उसके बाद साइपेंडेल्स में रखा मैंगो को, पोइल्स में रखा वीट को। तो पोइल्स किसका है? वीट का, ठीक। इतनी क्लियर हो गई। अब जल्दी से सबकी क्लासेस देख लें। मैन की क्लास मैमेलिया, हाउसफ्लाई की इंसेक्टा। याद रहे इंसेक्टा एनिमल किंगडम की सबसे बड़ी क्लास है, इससे बड़ी क्लास किसी की नहीं है। फिर मैंगो को डाइकॉट प्लांट बोलते हैं, इसीलिए लिख दिया डाइकॉटिलिड नहीं। ऐसे ही वीट को मोनोकॉट बोलते हैं, तो मोनोकॉटिलिड नहीं, ठीक है। तो वीट मोनोकॉट याद रखना, क्वेश्चन आता है, वीट मोनोकॉट है और मैंगो डाइकॉट। फाइलम हमारे मतलब हम लोग, मैंने हमारे फाइलम का नाम है कॉर्डेटा, हाउस फ्लाई का ऑर्थ्रोपोडा, एनिमल किंगडम का सबसे बड़ा फाइलम ऑर्थोपोडा, सबसे बड़ी क्लास इंसेक्टा होता है। फिर आ जाता है एंजियोस्पर्मेई, एंजियोस्पर्मेई में आता है मैंगो और एंजियोस्पर्मेई में ही आता है वीट। तो दोनों ये एंजियोस्पर्मिक प्लांट है। अब जल्दी से किंगडम देखिए, तो भैया मैन का, हाउस फ्लाई का एनिमल है तो एनिमेलिया किंगडम, और मैंगो है या वीट है ये प्लांट है तो इनको प्लांटे किंगडम में रख दिया। तो मेरे ख्याल से इतनी चीजें तो आपको समझ में आ गई। तो ये सब कुछ हमारा कंप्लीट हो गया। अब बचा है हमारा टैक्सोनॉमिकल एड। क्या बचा है मेरे बच्चों? टैक्सोनॉमिकल एड। इसमें हम आपको फाइव पॉइंट्स पढ़ाएंगे, herbarium, botanical garden, zoological park, और जूलॉजिकल पार्क के बाद आपको पढ़ने को मिलेगा म्यूजियम, और फाइनली पढ़ने को मिलेगा की, और चैप्टर हमारा पूरा हो जाएगा। तो चलिए फटाफट इसको कवर कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हर्बेरियम। तो मेरे बेटे हर्बेरियम होता क्या है? बेसिकली हर्बेरियम एक पेपर शीट होती है। हर्बेरियम क्या होती है? एक पेपर शीट होती है जिस पर हम प्लांट स्पेसिमेन लगाते हैं। हम क्या करते हैं, एक प्लांट का कोई पार्ट तोड़ लेते हैं, उसको अपनी बुक के अंदर रख देते हैं, बुक के किताब उसके अंदर रख देंगे तो क्या होगा, वो ड्राई हो जाएगा। एक तो वो टूट गया, डेड हो गया, वो डेड हो गया, ड्राई हो गया, और किताब के अंदर रखने से प्रेस हो गया। डेड, ड्राइड और प्रेस्ड प्लांट स्पेसिमेन को एक पेपर शीट पे पेस्ट कर दिया जाता है और उस प्लांट के बारे में कई सारी चीजें वहां पे लिख दी जाती हैं, और इसी को बोल देते हैं हर्बेरियम शीट। और बहुत सारी हर्बेरियम शीट को क्लासिफिकेशन सिस्टम के अकॉर्डिंग अरेंज कर देते हैं और एक स्टोर हाउस में रख देते हैं। अच्छा, करते ऐसा क्यों है? जिससे कि इनकी हम फर्दर स्टडी कर पाए, इनकी स्टडी को आसान बनाने के लिए ऐसा करते हैं। तो हर्बेरियम क्या है? It is a store house. ये क्या है? Store house. किस चीज का स्टोर हाउस?
प्लांट स्पेसिमेन का। ये प्लांट स्पेसिमेन कैसा है? ये ड्राइड है, प्रेस्ड है, ठीक है, ड्राइड है, प्रेस्ड है, डेड है, और इसको हम प्रिजर्व करके रखते हैं कहां पर? पेपर शीट पर। और इसको यूनिवर्सली एक्सेप्टेड क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग अरेंज कर दिया जाता है, ठीक है। और इस हर्बेरियम शीट पे हम क्या क्या चीजों की लेबलिंग करते हैं, क्या क्या नाम लिखते हैं, तो आप बताएंगे। उस प्लांट को किस डेट पे कलेक्ट किया था, किस प्लेस से कलेक्ट किया था, उसके बाद उसका इंग्लिश में नाम क्या है, उस प्लांट का लोकल नेम क्या है, उस प्लांट का बॉटनिकल नेम क्या है, प्लांट की फैमिली क्या है और किसने इसको कलेक्ट किया था। तो देखो क्या क्या हुआ, किस डेट पे कलेक्ट किया, कहां से कलेक्ट किया, इंग्लिश में नाम क्या है, लोकल नाम क्या है, बॉटनिकल नेम क्या है, फैमिली क्या है, कलेक्ट करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है। ये सारी चीजें हम एक पेपर शीट पे लगाते थे कुछ इस तरह से। हो गया नहीं हो गया? देखो यहाँ पे एक प्लांट का स्पेसिमेन लगा दिया और उसकी सारी डिटेल यहाँ पे लिख दी, जिससे हम फर्दर इसकी स्टडी कर पाए। तो समझ में आ गया, हर्बेरियम में डेड प्लांट हो गया। इसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट चीज की, वो क्या है वो समझिए, वो है बॉटनिकल गार्डन। वहां पर भी प्लांट स्पेसिमेन थे हर्बेरियम में, यहां पर भी प्लांट स्पेसिमेन है, लेकिन अंतर यह है वहां पे डेड है और बॉटनिकल गार्डन में लिविंग होते हैं। जैसे वहां पर पेपर शीट पे रख के लेबलिंग करते हैं, यहाँ पे लिविंग प्लांट पर ही लेबलिंग कर देते हैं। बॉटनिकल गार्डन ये स्पेशल टाइप के गार्डन जहां पे बहुत सारे लिविंग प्लांट का कलेक्शन देखने को मिलेगा, जिस जिसका यूज करते हैं रेफरेंस के लिए, फर्दर रेफरेंस ले सके, आइडेंटिफाई कर सके इसलिए, ठीक है। और हर एक प्लांट के पास एक टैग लगा दिया जाता है जिस पर उस प्लांट का बॉटनिकल नेम और फैमिली नेम लिख दिया जाता है, ठीक है। तो हो गया ना बॉटनिकल गार्डन स्टडी के लिए। फेमस बॉटनिकल गार्डन का नाम बताता हूं, royal botanical garden Kew England में प्रेजेंट है। Indian botanical garden Howrah, Kolkata में ना हावड़ा, वहां पर प्रेजेंट है इंडिया में। और नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, फिर से बोलो, national botanical research institute Lucknow में प्रेजेंट है। ये मैंने एक डायग्राम दिखाया, एक इमेज दिखाई है, ये रॉयल बॉटनिकल गार्डन की इंग्लैंड की, ठीक है। चलिए अब ये हमारा टेक्सोनॉमिकल कैटेगरी हो गया। अब बचे दो, एक तो हमारा बचा म्यूजियम और एक हमारा बचा जू। अब एक एक करके समझते हैं, पहले म्यूजियम समझते हैं। म्यूजियम में कलेक्शन करा जाता है एनिमल और प्लांट का, ठीक है। यहाँ पे डेड प्लांट और डेड एनिमल को प्रिजर्व करके रखा जाता है स्टडी करने के लिए, ठीक है। म्यूजियम में कई तरह के स्पेसिमेन रखे हुए होते हैं, एक कांच के कंटेनर में, एक कांच के कंटेनर में और एक प्रिजर्वेटिव सॉल्यूशन फॉर्मेलिन में रख लिया जाता है जिससे ये खराब ना हो, ठीक है। कांच के कंटेनर फॉर्मिक एसिड भरा, फॉर्मेलिन भरा और उसमें रख दिया आपका आ, ये प्लांट या एनिमल का स्पेसिमेन, ठीक है। कई सारे ड्राई स्पेसिमेन को भी प्रिजर्व करके रखा जाता है, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल्स हो। अगर कोई इंसेक्ट है अगर कोई इंसेक्ट है तो उसको इंसेक्ट बॉक्स में रखा जाएगा। देखो इंसेक्ट लेंगे, उसको मार देंगे, मारने के बाद उसको उस बॉक्स में रखेंगे और उसको पिन से फिक्स कर देंगे। तो उसको कलेक्ट करेंगे, उसको हम कलेक्ट करेंगे, किल करेंगे और पिनिंग करके रख देंगे। इंसेक्ट को कहां पे कलेक्ट करते हैं? इंसेक्ट बॉक्स में। आफ्टर कलेक्टिंग क्या करेंगे? किलिंग करेंगे और पिनिंग करेंगे। उसके बाद अगर कोई लार्ज एनिमल है तो उसको हम स्टफ करके रखते हैं। इसका तो एग्जाम्पल आपने महसूस करा हो अपने आसपास, मैं बताता हूँ। जैसे बर्ड का स्पेसिमेन है, कोई मैमल का स्पेसिमेन है, तो उसको हम स्टफ करके रखते हैं। जैसे आपने कहीं आसपास में आपके दूध की डेयरी हो, गाय भैंस जहाँ पलती हो, जहाँ से दूध आता हो, तो देखा होगा जब भैंस का बच्चा मर जाता है तो उसकी बॉडी, उसका सर काट लेते हैं और उसमें भूसा भर के रख देते हैं, जिससे उसको लगता है कि मेरा बच्चा जिंदा है। तो भूसा भर देना ये एक तरह का क्या होता है, स्टफिंग करना, ठीक है, जिससे हमें लगे हाँ ये एनिमल रखा भी दिखाऊंगा मैं आपको। कई सारे एनिमल के स्केलेटन भी म्यूजियम में होते हैं, जैसे डायनासोर का स्केलेटन देखने को मिल जाएगा। ये देखिए कितने बड़े बड़े एनिमल हैं, है नहीं है? तो ये स्टफ करके रखे गए हैं, ये स्टफ करके रखे गए हैं और कई का तो स्केलेटन भी देखने को मिल जाता है। तो ये हो गया हमारा म्यूजियम। अब आते हैं हम जूलॉजिकल पार्क। जैसे बॉटनिकल गार्डन में लिविंग प्लांट थे और हर्बेरियम में डेड प्लांट थे, ऐसे ही म्यूजियम में डेड प्लांट और डेड एनिमल है, जबकि जूलॉजिकल पार्क को आप देखोगे तो यहाँ पर लिविंग एनिमल्स होते हैं। यहाँ पे क्या करा जाता है, ये वो जगह है जहां पे वाइल्ड एनिमल को ह्यूमन के केयर के अंदर अंतर्गत प्रोटेक्ट करके रखते हैं, ठीक है। वाइल्ड एनिमल को प्रोटेक्ट करते हैं अंडर ह्यूमन केयर, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, जिससे कि उन एनिमल्स का हैबिट, उनका बिहेवियर कैसा है ये हम सीख सके। वो कब रिप्रोड्यूस करते हैं, क्या खाते हैं, किस बात पे उनको गुस्सा आ जाता है और कब वो शांति से आराम करते हैं, ये सारी चीजें हम जू में जाके देख सकते हैं। ये देखिए हमने आपको क्या दिखाया, जिराफ आराम से खाना खा रहा है, ठीक है ना। ये आपको जूलॉजिकल पार्क यानी जू में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब आते हैं हम की पे, ठीक है, की लास्ट टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी है। की क्या है? लास्ट टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी है। बेसिकली ये ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करने का एक एनालिटिकल मेथड है। की क्या है? ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करने का एक एनालिटिकल मेथड है। इसमें हम क्या करते हैं, उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की सिमिलैरिटीज अदर ऑर्गेनिज्म के साथ देखते हैं या फिर डिसिमिलैरिटी चेक करते हैं। उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी चेक करते हैं और ऑर्गेनिज्म के साथ, और जो चीज सही लगती है उसके अकॉर्डिंग हम उसमें रख देते हैं।
यहां पर हम कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर की बात करते हैं और उन कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर के पेयर को हम क्या कहेंगे, कपलेट। और एक सिंगल स्टेटमेंट को हम क्या बोलते हैं, लीड। ठीक है, उनमें से कोई भाई दो स्टेटमेंट होंगे, उनमें से कोई एक ही सिलेक्ट किया जाएगा और उस एक पर्टिकुलर को हम क्या कहते हैं, लीड। जैसे मान लो हम कह रहे हैं ये एक प्लांट है जिसमें वेस्कुलर बंडल नहीं है। हम कह रहे हैं भाई दो ही चीजें हो सकती हैं, प्लांट में या तो वेस्कुलर बंडल होगा या नहीं होगा। अगर वेस्कुलर बंडल है तो उसको वेस्कुलर बंडल वाले प्लांट के ग्रुप में रख देंगे, अगर नहीं है तो आपको बिना वेस्कुलर बंडल वाले प्लांट में रख देंगे। हो गए ना दो स्टेटमेंट, हैविंग वेस्कुलर बंडल और नॉट हैविंग वेस्कुलर बंडल। अब ये दोनों ग्रुप जो हो गए इनको हमने बोल दिया कपलेट, और कपलेट में से एक को सिलेक्ट करेंगे वो हो जाएगा लीड। आई होप इतना तो समझ में आ गया होगा। अब हम लोग आगे बढ़ जाते हैं फटाफट। ठीक है, चलिए यहां तक हमारा टेक्सोनॉमिकल एट खत्म हुआ। अब कुछ और टर्म्स हमें पढ़ने को मिलेंगे। जैसे एक टर्म होता है फ्लोरा। फ्लोरा बेसिकली है क्या, देखो, actual account of habitat and distribution of plant species of given area, उसको हम क्या बोलते हैं, फ्लोरा। ठीक है, देखो एक हमारा एरिया है, उस एरिया में कितने प्लांट प्रेजेंट हैं, ठीक है, उस एरिया में कितने प्लांट प्रेजेंट हैं, प्लांट को हम फ्लोरा कहते हैं। ठीक है, उसका हैबिटेट कैसा है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, इसको हम फ्लोरा में स्टडी करते हैं। मैनुअल्स की बात करते हैं। मैनुअल क्या है, ये एक रिकॉर्ड है, the record that contains information for identification of name of species found in area. एक पर्टिकुलर एरिया में जो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है उनके आइडेंटिफिकेशन, उनके नाम की सारी इंफॉर्मेशन जिसमें रखी जाती है, जिसमें रिकॉर्ड मेंटेन करा जाता है, उसे बोलते हैं मैनुअल्स। और मोनोग्राफ आपसे पूछें तो ये एक ऐसा रिकॉर्ड है जिसमें किसी भी एक टैक्सॉन की इंफॉर्मेशन होती है, किसी भी एक टैक्सॉन की। अगर किसी स्पीशीज की इंफॉर्मेशन है तो वो मैनुअल, मैनुअल में होगी, और एक पूरे टैक्सॉन की इंफॉर्मेशन है तो वो मोनोग्राफ में होगी। कैटलॉग में क्या होता है, जो स्पीशीज हैं उनकी हम एक लिस्ट बनाते हैं और उसको हम अल्फाबेटिकली अरेंज कर देते हैं। स्पीशीज की अल्फाबेटिकल लिस्ट को कैटलॉग बोलते हैं। किसी एक टैक्सॉन के अंदर की सारी इंफॉर्मेशन के रिकॉर्ड को मोनोग्राफ कहते हैं। किसी एक स्पीशीज के नाम के आइडेंटिफिकेशन का जो रिकॉर्ड बनाया जाता है उसे मैनुअल कहते हैं। और पर्टिकुलर एरिया में जो प्लांट्स प्रेजेंट होते हैं उनका हैबिटेट होता है उसको हम फ्लोरा में कहते हैं। तो आई होप ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके आगे के चैप्टर को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे जब भी कोई नई वीडियो डालूं आप तक पहुंच जाए। हाँ, घंटी वाला बटन जरूर दबा दीजिएगा जिससे बेल आइकन बोलेगा, आपको पता लगेगा श्री राम सर की वीडियो आ गई है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।